परिचय अबाओ इस पाठ में हम जनन के बारे में विस्तार से चर्चा करें। परिचय अबाओ इस पाठ में सक्षम हो जाएंगे। मानव में जनन प्रक्रिया को समझना। रितुस्त्राव रजोधर्म को समझना। मानव में लेंगिक जनन। मनिश्य एक लिंगी या एका लिंगा श्रई होते हैं। दो लिंग निश्यत बाहे अकारि की लक्षणों जिन्हें दुईतियक लेंगिक गुण कहते हैं। उसमें भी भिन होते हैं। इसे लेंगिक दुई रूपता कहते हैं। मानव में जनन अंग, नर में विरिशन और मादा में अंडाशे योवना रंब की प्राप्ति के पश्चात कारे करना प्रारंब कर देते हैं। योवना रंब या लेंगिक परिपक्वता किशोरा वस्था के दौरान यानि समय में योवना रंब लेंगिक परिपक्वता की वो अवधी है जिसमें जनन अंग सक्रिये हो जाते हैं। मानव नरों में लेंगिक परिपक्वता 13-14 वर्ष की आयू में, जबकि मादाओं में 10-12 वर्ष की आयू में प्रारंब हो जाती है. वरिशन और अंडाशे जीवन घ्षमता वाले युगमकों को उत्पन्न करते हैं, तथा ये हार्मोनों जैसे नरों में वरिशन द्वारा टेस्टोस्टेरोन और मादाओं में अंडाशे द्वारा एस्टोजेन तथा प्रोजेस्टेरोन को भी स्रावित करते हैं. नर जनन तंत्र जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निश्येचन के स्थान तक पहुचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर जनन तंत्र बनाते हैं। मानव नर जनन अंग है व्रिशन, अधी व्रिशन, शुक्रवाहक, मूत्रमार्क, शिश्न, शुकराशय ग्रंथियां, पुरस्थ यानि प्रोस्टेट ग्रंथी और काउपर ग्रंथियां नर जनन ग्रंथियां हैं। व्रिशन, व्रिशन छोटे आकार के एक जोड़े अंडाकार और गुलाबी रंग के अंग होते हैं, जोकी एक पतली भित्ती तौचिय थैली जिसे व्रिशन कोश कहते हैं, उसमें उपस्तित होते हैं। व्रिशन कोश ताप नियामक के रूप में कारे करते हैं, जोकी साधारण शुक्र जनन के लिए व्रिशन का ताप शरीर के ताप से एक से तीन डिगरी सेलसियस तक कम रखते हैं। क्यूंकि अधिक शारीरिक ताप व्रिशन के शुक्राणों का निर्मान करने वाले उत्कों को मृत्त कर सकते हैं। व्रिशन में शुक्राणूं का निर्मान करने वाली जनन ग्रंथियों सहित लगभग 900 पतली तथा घुमावदार शुक्र जनक नलिकाएं पाई जाती हैं। जनन ग्रंथियां शुक्र जनन द्वारा शुक्राणूं का निर्मान करती हैं। अधी व्रिशन यानि APD डिमेस अधी व्रिशन एक कुंडली कृत नलिका जैसी सनजना है जो की स्थाई रूप से व्रिशन से जोड़ी होती है और शुक्राणूं के भंडार ग्रिह की भाती कारे करती है जहांपर की शुक्राणूं परिपक्व और गतिशील हो जाते हैं शुक्रवाहक शुक्राणू एक लंबी नली का जिसे शुक्रवाह कहते हैं, उसके दुआरा अंगों जिने शुक्राशे ग्रंथियां कहते हैं, उनमें ले जाय जाते हैं, जहां पर शुक्राणू को पोशन मिलता है, तथा वे संग्रहित किये जाते हैं. मोत्र मार्ग मूत्र मार्ग भी लंबी, संक्री और नलिकादार सनचना है ये स्खल निये, वाहिनी और मूत्र आशे से निकली हुई एक वाहिनी के जुड़ने से बनता है जिससे यह शुकराणू और मूत्र यानी पेशाब दोनों का वहन करता है और इस प्रकार यह मूत्र जनन नलिका भी कहलाता है मूत्र मार्ग पुरुष के शिशन के माध्यम से गुजरता हुआ, बाहर की ओर एक छिद्र के रूप में खुलता है शिशन शिशन पुरुष का बाहे जनन अंग बनाता है या एक बेलनाकार उर्ध्व मोटी पेशिये भित्तियों युक्त मैथुन अंग है शिशन के समवेदन शील सिरे को मुंड कहते हैं, जो की सिकुड़ी हुई त्वाचा से ढखा हुआ होता है जिसे लिंग मुंडच्छत कहते हैं नर जनन ग्रंथिया नर में तीन प्रकार की जनन ग्रंथिया पाई जाती है शुक्राशय ग्रंथिया, पुरस्थ यानि प्रोस्टेट ग्रंथिया और काउपर ग्रंथिया शुक्राशय ग्रंथिया एक जोड़ी पतली भित्ती युक्त, पीशिये लंबी पुट्टिया यानि सैख होती है जो की शुक्राणों के पोशन के लिए तरल स्रावित करती है पुरस्थ यानि प्रोस्टेट ग्रंथि एक एकाकी, दीरगाकार तथा पलिरुपित ग्रंथि है जो की मूत्राशय के बिलकुल नीचे स्थित होती है ये तरल स्रावित करती है जो की मूत्र मार्ग में मुक्त किया जाता है का उपर ग्रंथिया एक जोड़ी सफेद, मतर के बीच के आकार की ग्रंथिया है जो की शिष्न के आधार पर उपस्तित होती है ये ख्षारिये वीर का स्रावन करती है जो की मूत्र की अमलता को उधासीन करता है तथा शुकराणूँओं को सक्रिये करता है और शुकराणूं को पोशन प्रदान करता है शुकराणूं पुरुष शुकराणूं अती सूख्ष्म, गतिशील और कशाबिय युगमक होता है यह शीर्ष, मद्देखंड और एककंपन शील पूंच का बना होता है ये अंडाणों के साथ सनलेथ होता है और जनक जीन को संतती तक पहुँचाता है। मादा जनन तंत्र मादा जनन कोशिकाएं या अंड अंडाशयों में बनते हैं तथा कुछ हार्मोनों के निर्मान के लिए भी उत्तरदाई होते हैं। मादा मानव के जनन अंग हैं अंडाशय, अंड वाहिनी नलिकाएं, गर्भाशय, यौनी, मादा जनन ग्रंथियां जैसे बार्थोलिन ग्रंथियां और स्तन। अंडाशय मादाओं का प्रात्मिक जनन अंग है, यह एक जोड़ा छोटे आकार की बादाम की आकृति वाली और सफेद रंग की संदचनाएं होती हैं, जोकी उदर के श्रोनी में उपस्तित होती हैं। आंतरिक रूप से प्रतेक अंडाशय बहुत संख्या में आपरिपक्व, प्रात्मिक या अंडाशय पुटक के साथ होते हैं। अंडाशय अंड जनन यानी उजैनिसिस के द्वारा जनन कोशिका में अंड बनाता है, तथा एस्ट्रोजेन तथा प्रोजेस्टेरोन का स्रावन करता है। अंड वाहिनी नलिका अंड वाहिनी नलिकाएं एक जोड़ी लंबी, कशाभिये, पेशिये और नलिकादार संदचनाई हैं, जो की अंडाशय के निकट से लेकर गरभाशय तक फैली हुई होती हैं। प्रतेक अंड वाहिनी नलिका का बाहरी भाग अंडाशय के निकट स्थित होता है। इसमें एक चोड़ा छिद्र होता है, जिसे आस्टियम कहते हैं, और अंडाशय के द्वारा निकले हुए अंड को प्राप्त करने के लिए अंगुली सद्रश प्रक्षेब होते हैं, जिन हैं जालर यानि फिंबरी कहते हैं। गर्भाशय गर्भाशय एक बड़ी पेशिये आकार की तथा नाशपाती सद्रिश सनचना है, जो मूतराशय और मलाशय के बीच श्रोणी में उपस्तित होता है, और अंतर रोपन यानि इंप्लान्टेशन, अप्रान्यास और गर्भ य यानि फीटल के विकास के लिए उत्तरदाई होता है। इसका आंतरिक अस्तर अत्यधिक समवहनिये और गर्ण्थिल होता है, तथा गर्भाशय गरीवा कहलाता है, जो की यौनी में खुलता है। यौनी यौनी एक लंबी, पेशिये, नलिकदार सनजना है, जो की गर्भाशय की गरीवा से पीछे तक फैली हुई होती है, तथा यौनी छिद्र द्वारा अंत में प्राकोस्ट यानि वेस्टी बुले में खुलती है। मैथुन के दोरान, जब वीर यौनी में मुक्त होता है, तो यह मैथुन यानि संयोजन गोहा की तरहा कारे करती है, और शिशु के जन्म के दोरान, शिशु इसमें से ही होकर गुजरता है, इसलिए यह जन्म गोहा की भादी भी कारे करती है। मनिश्यों में लेंगिक जनन की प्रक्रिया नर्युगमक या शुक्राणू अतिस्शक्रिये तथा गतिशील होते हैं, जो गर्भाशय ग्रीवा के द्वारा गर्भाशय में गति करते हैं और अंडवाहनी नलिकाओं में पहुँच जाते हैं अंडवाहनी नलिकाओं में केवल एक शुक्राणू ही अंडवाहनी नलिकाओं में प्रवेश करने पर ही होता है अंडवाहनी नलिकाओं में युग्मनच यानि जाइकोट का भुरूनिय परिवर्थन यानि विकास तुरंत प्रारंब हो जाता है तथा सगर्भता यानि गर्भावस्था शिरू हो जाती है जबकि रितुस्राव यानि रजुधर्म बंध हो जाता है भुरून गर्भावशय में पहुँचने के लिए नीचे चला जाता है गर्भावशय की मोटी भीत्री परत में भुरून का अंतर स्थापित होना ही अंतरोपन कहलाता है तब गर्भावशय की दीवार और भुरून के मध्य एक विशेश उतक जिसे अपरा कहते हैं उसका विकास हो जाता है जो की भुरून को ऑक्सीजन तथा पोशन की आपूर्ती एवं कारवन डायोकसाइट तथा भुरून द्वारा उत्पन उत्सरजी अवशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने का कारे करता है गर्भाशे के अंदर गर्भ यानि फीटल के विकास से लेकर बच्चे के जन्म की अवधी को गर्भावदी यानि जैस्टिशन के अंथ पर पूर्ण विक्सित गर्भ यानि फीटल को जन्म देने की प्रक्रिया को प्रसफ यानि पार्ट्यूरिशन कहते हैं मा के शरीर के अंदर बच्चे के विकास की प्रक्रिया में लगभग नौ महीने का समय लगता है रितुसराव यानी रजोधर्म रग्तवाहिका के साथ यौनी से रग्तसराव के रूप में गर्भाशे की मोटी और मुलायम आंतरिक दिवारों के तूटने तथा हटने को रितुसराव यानी रजोधर्म कहते हैं अंडाशे और गर्भाशे में प्रतेक 28 दिन या एक महीने बाद आतरोत बहाव की घटना का चक्र होता है जिसे मादा मानवों में आतरोत चक्र यानी मेंस्ट्रूल साइकल या लेंगिक चक्र कहते हैं या चक्र दो से आठ दिनों तक चलता है क्या आप जानते हैं शुक्राणूं वीर्रे यानी सिमन का केवल 10 प्रतिशत भाग ही बनाते हैं मादा एक वर्ष में लगभग 13 अंडे देती है जबकि मादा मानव जननकाल के दौरान लगभग 416 अंडे देती है मानव मादा में यौवना रंभ पर प्रथम रितुस्राव रजोधर्म जिसे रजोधर्शन यानी मैनार्क कहते हैं इसका प्रारंभ होता है रजोनी वृत्ती यानी मीनोपॉस वहकाल है जब मादा मानव में अंडोध सर्ग और आत्रोध चक्र स्थाई रूप से हमेशा के लिए बंद हो जाता है नई जन में शिशू का औसदभार 3.5 किलोग्राम होता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं मानव एक लिंगी होते हैं तथा लेंगिक दुई रूपता दर्शाते हैं नर जनन तंत्र व्रिशन, अधी व्रिशन, शुक्रवाहक, मूत्रमार्ग और शिश्न से मिलकर बनता है शुक्राशय ग्रंथियां, पुरुस्थ यानी प्रॉस्टेट ग्रंथियां और काउपर ग्रंथियां नर की सहायक जनन ग्रंथियां है मादा जनन तंत्र अंडाशय, अंडवाहिनी नलिका, गर्भाशय, योनी और भग से मिलकर बनता है बार्थोलिन ग्रंथिया और स्तनमादाओं की सहायक जनन ग्रंथिया हैं आर्थ्व चक्र के अंतरगद अंडाशय में होने वाले चक्रिये परिवर्तन और जनन काल के दौरान मादा जनन ख्षित्र में होने वाले परिवर्तन सम्लित हैं यह चक्र लगभग एक माह में पूरा होता है। यह चार प्रवस्थाओं पुटक प्रवस्था, अंडोत सर्ग प्रवस्था, सरावी प्रवस्था और आर्थ्व प्रवस्था से मिलकर बना होता है। यह यौवना रंभ पर प्रारंभ होता है और रजोनी वृत्ति यानि मीनो पॉस पर पून रूप से बंद हो जाता है। भृूण ये परिवर्धन के अंतरगत घटनाओं की एक श्रिंखला होती है जिसमें युगमनज जाई कोट एक भृूण में बदल जाता है। इसके अंतरगत प्रावस्थाएं जैसे युगमक जनन यानि गयमी टोजे नैसिस, दिशेचन, विदलन यानि क्लिवेज, अंतरोपन, अपरान्यास, गरभावदी यानि जैस्टिशन, अंडि जनन यानि उजे नैसिस और प्रसव यानि पाट्यूरिशन समलित होती हैं।